तो ये जो पापड़ आप देख रहे हैं, इसे मैंने घर पर बनाया और इसी की रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो आज हम बनाने वाले हैं सूजी के पापड़, जिसे बनाना तो बहुत ही आसान है और खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी बनता है और इसको आप बनाकर साल भर तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए बहुत ज़्यादा आपको मेहनत नहीं और बहुत ज़्यादा तैयारी की ज़रूरत भी नहीं पड़ती और बहुत कम सामान इसमें लगता है। तो चलिए बनाते हैं सूजी के पापड़। तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ पर मैं डेढ़ कटोरी सूजी लूँगी। तो सूजी हमें एकदम बारीक वाली लेनी है, मोटी वाली नहीं लेनी। और यदि आपके पास मोटी वाली है तो भी कोई परेशानी नहीं, उसे आप मिक्सर जार में डालकर एक से दो बार घुमा लीजिए, वो बारीक हो जाएगी। तो बस आपको बारीक सूजी लेनी है और उससे मैं ले रही हूँ डेढ़ कप। तो आप एक कप भी ले सकते हैं, मैं यहाँ पर डेढ़ कप ले रही हूँ क्योंकि थोड़ा ज़्यादा बना रही हूँ, जिससे हम साल भर तक इसे आराम से स्टोर करके खा सकें। तो अब हमें सूजी लेने के बाद क्या करना है, हमें लेना है इसके लिए नौ कप पानी। तो डेढ़ कप के लिए यहाँ पर हम नौ कप पानी ले रहे हैं और पानी बड़े साइज़ के बर्तन में लीजिए जिससे आपको इसे बनाने में आसान हो। तो यहाँ पर ये मैं पानी ले रही हूँ गिन के इसी कप से, जिस कप से हमने सूजी लिया उसी कप से हमने नौ कप पानी ले लिया है। तो एक कप यदि आप सूजी ले रहे हैं तो उसके लिए छः से सात कप पानी ले लीजिए। मैंने यहाँ पर डेढ़ कप लिया, इसलिए नौ कप सूजी पानी ले लिया है और अब हमने इसे गैस पर चढ़ा दिया है। उसके बाद हमें क्या करना है, पानी को हल्का सा गुनगुना होने दीजिए और उसमें हमें सूजी डालते जाना है और इस तरह से कलछी से चलाते जाइए। तो यहाँ पर पानी को बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म करके आपको सूजी नहीं डालना है, हल्का सा गर्म हो तभी आपको सूजी डालकर मिलाते जाना है। मिलाते इसलिए जाना है जिससे कि सूजी में बिल्कुल भी लम्ब्स नहीं पड़े। तो गैस को अभी मीडियम गैस पर ही मैंने रख रखा है और अभी हमें इसमें थोड़े से मसाले डालना है। तो मैं अभी इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच से थोड़ा सा ऊपर मैंने इसमें नमक डाला है और एक चम्मच जीरा डाल रही हूँ और एक चम्मच हमें डालना है रेड चिली फ्लेक्स। आप चाहे तो लाल मिर्च डाल सकते हैं, इसमें और भी मसाले आप ऐड कर सकते हैं। जैसे आप चाहे तो बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल सकते हैं, थोड़ी सी कलौंजी डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर ये तीन चीज़ें डाल रही हूँ। बस हमें ध्यान रखना है कि नमक हमें इसमें बहुत ज़रा सा लगता है, ज़्यादा नहीं लगता। एक कप के लिए एक चम्मच नमक इसमें जाता है। तो मैंने डेढ़ कप लिया, इसलिए थोड़ा सा नमक मैंने इसमें ऊपर से डाला है और ज़्यादा नमक डालेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा नमकीन हो जाएगा। तो बस अभी आप देख रहे हैं इसमें बबल्स आने लगे तो मैंने गैस को धीमा कर दिया और अब हमें पाँच से सात मिनट इसे धीमी गैस पर पकाना है। तो मैं आपको जो कलछिल पर पीछे दिखा रही हूँ ना, वो उसका मतलब ये था कि जब जब उसके ऊपर एकदम गाढ़ी कोटिंग हो जाए तो इसका मतलब हमारा पापड़ के लिए बेटर तैयार है। तो अभी इस पर ये देखिए, अभी ये रुक रुक कर जब इसको हम इस तरह से ड्रॉप करते हैं, गिराते हैं, तो ये देखिए रुक रुक कर गिर रहा है। इसका मतलब सूजी हमारी पापड़ के लिए एकदम तैयार है। और पीछे से भी मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए कलछिल पे पूरे अच्छे से इसकी कोटिंग हो गई है। बिल्कुल इस तरह से ये इस पर जमना चाहिए और ये देखिए इस तरह से आप करें तो ये बिल्कुल इस तरह से हो जाए तो इसका मतलब आपका सूजी के लिए पापड़ तैयार है। और यदि आपको लगता है कि सूजी ज़्यादा ठीक हो गई तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं। तो लगभग 10 कटोरी के करीब आप इसमें पानी डाल सकते हैं, इससे आपको कोई परेशानी नहीं होगी। मैंने यहाँ पर नौ कटोरी और मुझे थोड़ा सा ये ठीक लग रहा था तो मैंने आधा कप पानी इसमें और ऐड किया, जो वीडियो में नहीं आ पाई इसलिए मैं आपको नहीं दिखा पाई। तो आधा कप पानी इसमें मैंने और ऐड किया है और बस यहाँ पर हमारा पापड़ के लिए बेटर तैयार है तो इसे थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए। अब ये थोड़ा सा ठंडा हो गया तो मैं ऊपर आ गई हूँ। मैंने यहाँ पर बालकनी में अपने पापड़ को डालना है। तो यहाँ पर इसे थोड़ा सा ठंडा करने दीजिए और ठंडा होने के बाद यहाँ पर मैंने एक बड़ी पॉलीथीन लिया है, उसे अच्छे से बिछा दीजिए। तो इस पर अभी मैं इस तरह से इसे डालकर फैलाती जाऊँगी। तो आपको ये ध्यान रखना है कि पापड़ जब सूखता है तो बहुत ज़्यादा पतला हो जाता है, इसलिए इसे थोड़ा सा मोटा डालिए। मैंने देखिए थोड़ा थोड़ा सा हल्का सा मोटा रखा है क्योंकि ये सूखने के बाद एकदम पतला हो जाता है और बहुत ज़्यादा पतला होने के बाद वो बहुत जल्दी टूट जाता है। तो इसे इसलिए थोड़ा सा मोटा डालिए जिससे ये सूखने पर नॉर्मल पापड़ जैसा बन जाए। तो यहाँ पर मैं आपको थोड़े से डालकर दिखा दे रही हूँ, इसलिए बहुत ही हल्के हाथों से इसे फैलाना है और जो कलसी आप रख रहे हैं इसे बहुत ही हल्का रखना है, एकदम से बिल्कुल ज़ोर लगाकर नहीं डालना है, नहीं तो ये इस तरह से बनेगा नहीं। इसलिए इसे हल्के हाथों से फैला दीजिए और इसे फैलाना बहुत ही आसान है, बनाना भी आसान है, इसलिए आप इसे बिल्कुल टेंशन के बिना बनाइए, बहुत ही आराम से बन जाता है। और बनाते बनाते यदि आपको लगता है कि आपका बेटर एकदम गाढ़ा हो गया तो आप थोड़ा सा इसमें पानी भी डाल सकते हैं, उससे कोई परेशानी नहीं होती। मैं हर बार पानी उसमें ऐड करती हूँ, कभी भी मेरे पापड़ ख़राब नहीं होते। तो यहाँ पर आप देखिए मैंने सारे पापड़ फैला दिए और डेढ़ कप कटोरी में इतने सारे हमारे पापड़ बनके तैयार हुए हैं। अभी मैंने इसे बालकनी में डाल रखा है, लेकिन यहाँ पर धूप नहीं आती, पर ये बिना धूप के भी सूख जाते हैं। और अभी रात के समय मैं आपको दिखा रही हूँ, मैंने इसे पंखे के नीचे हाल में रख दिया है। तो ये देखिए, जब ये थोड़ा सूखने लगता है तो अपने आप साइड छोड़ने लगता है। तो बस रात भर के लिए इसे पंखे के नीचे छोड़ दी, ये आराम से सूख जाता है। और सुबह सुबह मैंने इसे वापस से बालकनी में डाल दिया, जिससे बाहर थोड़ी सी इसे बाहर की हवा लगे और ये एकदम से सूख जाए। तो तीन से चार घंटे मैंने इसे बालकनी में रहने दिया और ये देखिए, ये अच्छे से सूख गया। तो पूरी तरह से सूखने के बाद ये बहुत ही आसानी से निकल जाता है, बिल्कुल भी इसे निकालने में परेशानी नहीं होती। तो बस इसे अभी हम आ, सारे पापड़ मैं उठा लेती हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने पापड़ सारे निकाल लिए और ये देखिए बहुत ही कितने सारे पापड़ बने और बहुत अच्छे से सूखे। तो आप देख रहे हैं अंदर से मेरी उंगलियाँ भी ट्रांसपेरेंट इसमें दिख रही थी, ये इतने पतले हो गए। तो सूखने के बाद ये बहुत ही पतले हो जाते हैं, इसलिए हल्के से मोटे डालिए, बहुत ज़्यादा मोटे हमें नहीं रखना है, पर थोड़े से मोटे और पूड़ी के साइज़ के बनाइए क्योंकि सूखने के बाद थोड़े छोटे भी हो जाते हैं। और एक बात आपको याद रखने के लिए कि आपको इसे पॉलीथीन पर ही फैलाना है, आपको कपड़े पर इसे नहीं डालना, नहीं तो कपड़े पर ही सूखने के बाद बहुत ही आसानी से निकलते नहीं, एकदम चिपक जाते हैं और बहुत मुश्किल होता है उसे निकालना। तो चलिए यहाँ पर तल कर भी दिखा देती हूँ मैं आपको। तो तेल को अच्छा तेज़ गर्म कर लीजिए, उसके बाद गैस को धीमा कर दीजिए और फिर इसे तलिए तो ये जलेगा नहीं, क्योंकि ये पापड़ थोड़ा नाजुक सा होता है और बहुत जल्दी जल जाता है, इसलिए धीमी गैस पर इसे तलिए, लेकिन तेल को अच्छा तेज़ गर्म होना चाहिए। तो बस यहाँ पर मैं थोड़े से पापड़ आपको तल तल के दिखा देती हूँ, ये देखिए, और साइज़ में देखिए एकदम से बड़े हो जाते हैं। तो बस इसको इस तरह से बनाइए और ये इतने टेस्टी होते हैं कि और इतने लाइट होते हैं, एकदम हल्के होते हैं और तेल भी देखिए इसमें बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा नहीं लगता, ये फटाफट तला जाते हैं और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो बस आप इसे बनाइए और आराम से देखिए इसके मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाती हूँ कितना क्रिस्पी बना है, ये देखिए।
तो सुना आपने कितना क्रिस्पी बना है, बहुत ही क्रिस्पी बनता है और और खाने में कितना टेस्टी होता है, ये आप बनाएँगे तो आपको खुद ही पता चलेगा कि कितना टेस्टी बनता है। तो बस यहाँ पर हमारे सूजी के पापड़ बन के तैयार है और बनाने में कितने आसान है ये तो आपने देख ही लिया। तो अब जो बचे हुए सूजी के पापड़ जो ये बने हुए हैं, इसे हमें एयर टाइट कंटेनर में भर कर रख दीजिए और साल भर आपको जब मन करे इसे बनाइए, खाइए और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये सूजी के पापड़ की रेसिपी पसंद आई होगी और यदि वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो फिर मिलूँगी अगली रेसिपी के साथ। Take care and bye bye.